फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel excellence by APS पर। मैं एपीएस आपका स्वागत करता हूँ। आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक्सीलेंस के बारे में, जो आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम आने वाला है 2024। उसमें क्या है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिससे आप जिन पॉइंटों को याद रख के और रिमेंबर करके आप excellence and model school entrance exam crack कर सकते हो। तो आइए, क्या है वो मेन बिंदुज जिनको आप रिमेंबर करके जो excellence model school entrance exam है वो क्रैक कर सकते हो। तो आइए देखते हैं। ये आप देख रहे हो इंटरफेस जो है ना, ये एक सॉल्व पेपर का है। ये सॉल्व पेपर से जो है ना मिनिमम आपके एग्ज़ाम्स में जो क्वेश्चंस का रेशियो रहता है वो फोर्टी परसेंट रहता है। इसीलिए बहुत का, काफ़ी समय बाद मैं सोचा कि क्यों ना सबसे पहले सॉल्व पेपर कराया जाए, उसके बाद जो है ना आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस लेके आएंगे, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है वो O M R sheet base होता है और सेकंड आपका जो एग्ज़ाम है वो ऑब्जेक्टिव टाइप भी है, ओ टी टाइप का रहता है। तो इसमें क्या मेन चीज़ यही होती है कि आपको जो क्वेश्चंस हैं उनकी इम्पोर्टेंसी पता चल जाए। और मेनली क्या होते हैं, काफ़ी सारे टाइम्स है ना पिछले ईयर्स के क्वेश्चंस रिपीट होते रहते हैं। तो उसी को लेके मैं आपको ये वीडियो लेकर आया हूँ। School of excellence and school of model के लिए ये सबसे जो बेस्ट है ये सॉल्व पेपर है। ये पेपर मैं आपको यूट्यूब पे फ्री प्रोवाइड कराऊंगा एंड, अ, जो है ना जिसको भी ऑनलाइन क्लासेस लेनी है, अपना एक ऐप है, ऐप के माध्यम से आप क्लासेस ले सकते हो। उसकी जो डिटेल है वो मैं आपको बता दूंगा किस तरह से आप ऐप को ज्वाइन कर सकते हो। उसमें क्या है, उसमें थोड़ी सी पेबेबल क्लास रहेंगी, लेकिन आपको कम पैसों में पूरी के पूरा जो है ना एक्सीलेंस का सिलेबस प्रोवाइड हो जाएगा। लास्ट ईयर के solve paper and more and more test आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। बाकी आप जिसके पास जो पे नहीं कर सकता, बाकी के जो बच्चे हैं वो क्लास यहाँ से लेते रहेंगे। तो ये सॉल्व पेपर से क्या होता है, यहाँ से मैं आपको 2004 से लेकर 2023 तक के जो एग्ज़ाम्स हो चुके हैं उनके सभी के सॉल्व पेपर मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। और बाकी का इसका जो सिलेबस है किस तरह से है वो भी इसको मैं आपको बता रहा हूँ। कुछ इस तरह का है, इसमें जो है ना कंटेंट रहता है। कंटेंट का सबसे पहले आपको 2020 पेपर, 23 का पेपर, फिर 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, फिर इसके बाद जो है ना आपको 15, ऐसे करके सारे पेपर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो ये सारे पेपर से आपका 40% सिलेबस मिनिमम जो है ना कंप्लीट हो जाएगा। तो इतना अगर कंप्लीट कर लेते हो तो आपको जो एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए बस 20 या 30 मार्क्स और चाहिए रहेंगे, उतने में आप जो है ना एग्ज़ाम क्रैक, क्रैक जो है ना आसानी से कर सकते हो।
हमारा जो टारगेट है वो टॉप टेन merit list का है। आप अगर अच्छा स्कोर करते हो तो आप एमपी की जो टॉप टेन merit list बनती है उसमें आप आ सकते हो। बाकी ये पांच प्रैक्टिस पेपर भी रहेंगी, तो जो भी बच्चे हैं वो इन प्रैक्टिस पेपर्स को भी करेंगे, इनको भी मैं करवाऊँगा। और ये जो है ना पीडीएफ के रूप में भी कोशिश करूँगा प्रोवाइड करने की, उसका थोड़ा सा चार्ज रहेगा, वो चार्ज आपको पे करना होगा। आप हिंदी में चाहें तो हिंदी में पीडीएफ मिल जाएगा और इंग्लिश में चाहें तो इंग्लिश में भी मिल जाएगा, क्योंकि पीडीएफ बनाने में थोड़ी सी मेहनत लगती है, इस वजह से उसका थोड़ा सा चार्ज रखा जाएगा, बाकी नॉर्मल चार्ज रहेगा। और आपको ये जो प्रिपरेशन है एक्सीलेंस है मॉडल स्कूल की, वो हिंदी एंड इंग्लिश दोनों वे में आपको प्रोवाइड रहेगा। यहाँ पे आप एक इंटरफेस देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि exam related information. Exam related information क्या है, एलिजिबिलिटी जो है ना क्राइटेरिया है वो क्या है, student should be eighth class in past in studying in eighth class at a time and of entrance he she and should be have in result of grade B. आप मिनिमम जो है ना ग्रेड बी होना चाहिए आपके एग्ज़ाम से, यानी कि सेकेंड डिवीज़न। या तो आप एट्थ क्लास पास कर चुके हो या फिर आप एट्थ क्लास में पढ़ रहे हो, तो आप जो है ना Excellence model school entrance exam 2024 के लिए एलिजिबल हो जाएंगी। इसका एग्ज़ाम और जो है ना ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कैसे होगा वो सारी भी प्रोसेस बताएंगे। अभी इसके फॉर्म नहीं आए हैं, जैसे ही आएंगे आपको इन्फॉर्मेशन के माध्यम, जो वीडियो है वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, ठीक है। बाकी आपका जो है ना सेंटर ऑफ एग्ज़ाम कैसे रहता है, centre will be on district, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट लगता है वहाँ पे आपको इसका सेंटर मिल जाएगा। एंड फिर video and whose information will be sent to the and receive respective department and the principals of school. आपको जो भी जहाँ भी रहते हो उसके आसपास ही आपको सेंटर्स इनके मिल जाते हैं। कंट्रोल ओवर द एग्ज़ाम इसका कैसे रहता है, this entrance test will be conducted under the supervisions of the collector. ये जो है ना पूरे कलेक्टर की निगरानी में ये एग्ज़ाम होता है। ये O M R sheet based test होता है। Producer for in filling O M R sheet, O M R sheet कैसे फिल की जाती है बहुत सारी प्रैक्टिस भी बताएंगी, क्योंकि जो पिछली सालों से मैं प्रैक्टिस करवाता आ रहा हूँ उसमें कई सारे बच्चे जो है ना एग्ज़ाम क्रैक किए भी हैं। तो आ, आप जो है ना एक फेथनेस एक कंटिन्यूसली अगर बनाओगे तो आप एग्ज़ाम को अच्छे से क्रैक कर सकते हो। In this exam use of calculator is prohibited, आप इस एग्ज़ाम में कैलकुलेटर का यूज़ नहीं कर सकते हैं। And On marking more than an options on the O M R sheet. आपको इस टेस्ट में ओ एम आर शीट मिलेगी, उसमें आपको ऑप्शन वाइज मार्क करना है, जो भी ऑप्शंस आपको दिखता है। This question will be in treated as wrong, और अगर आप एक से ज़्यादा फिल कर देते हो तो आपको रॉन्ग हो जाते हैं क्वेश्चंस। ओ एम आर शीट में ऐसे गोले बने रहते हैं इस तरह से, कुछ चार ऑप्शन होंगे, यहाँ लिखा रहता है A B C and D. जो भी ऑप्शन आपको सही लगता है उसको बस फिल करना होता है। जैसे by the way D option है ये, इसको अगर सही लग रहा है तो इसको अच्छी तरह से फिल करना है। ये भी प्रैक्टिस करवाऊंगा, ठीक है। After the completions of exam and student has to in submitted questions papers will be answer sheets to in the supervisor. जो भी आपका जब एग्ज़ाम हो जाता है तो आपने ओ एम आर सीट जो होगी वो आपकी सबमिट हो जाएगी एंड पेपर आप घर पे लेकर आ सकते हो। Kindly handle the O M R sheet and and delicately so that no in extra mark should be available on it. आपको फालतू का जो ओ एम आर शीट पे कट कटपेट नहीं करना है और इसमें जो है ना जितना भी आप फिल करोगे उतना ही मार्क्स दिया जाएगा। इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर आप एक क्वेश्चन जो है ना सही करते हो तो आपको वन मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। अगर बाय the way आपने किया क्वेश्चंस, मान लो कि ट्वेंटी क्वेश्चन अटैम्प्ट किए पूरे एग्ज़ाम, ओवरऑल हंड्रेड नंबर का जो है ना पेपर आता है और हंड्रेड क्वेश्चंस भी होते हैं, तो आप ट्वेंटी करोगे अटैम्प्ट तो ट्वेंटी मार्क्स मिलेंगे आपको, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो आप कोशिश करना कि सारे क्वेश्चंस अटैम्प्ट ज़रूर किए जाएं। और फाइनली आप यहाँ देख रहे हैं marks distribution schemes of the of them exam. इसमें किस हिसाब से जो है ना मार्किंग रहती है उसको यहाँ पे दिखाया गया है। तो आपका जो एग्ज़ाम है वो टोटल जो है ना हंड्रेड मार्क्स का रहता है। यहाँ पे सब्जेक्ट रहते हैं आपका general knowledge, environment, Hindi, English, science and math. Science और जो मैथ है वो आपके एग्ज़ाम का फोर्टी परसेंट मार्क्स लेकर आते हैं। तो साइंस और मैथ पे आपको बहुत ज़्यादा विशेष ध्यान देना होगा जब भी आप इस एग्ज़ाम को अच्छे से क्रैक कर पाओगे। और इन्वायरमेंट जो है ना आपके fifteen question, sorry general knowledge के आपके फिफ्टीन क्वेश्चन आएंगे एंड फिफ्टीन मार्क्स के। इन्वायरमेंट में भी सेम प्रोसेस है, फिफ्टीन क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स के। हिंदी में भी फिफ्टीन क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स के। इंग्लिश में भी फिफ्टीन क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स के आएंगे। साइंस में पैटर्न चेंज है, ट्वेंटी क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स के आएंगे। और मैथ्स में भी ऐसा ही है, ट्वेंटी क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स के आएंगे। इस तरह से टोटल जो क्वेश्चन है वो हंड्रेड है और टोटल जो मार्किंग है वो भी हंड्रेड है।
आपको इसमें कितनी टाइमिंग मिलती है? तो questions papers of in two hours and syllabus of the exam will be in according to the in class eighth of in mentioned राज्य शिक्षा केंद्र। ये जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराता है, राज्य ओपन बोर्ड होता है, वही इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराता है हर साल। और अभी तक जितने भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराए हैं, इसी ने कराए हैं और काफ़ी अच्छा पैटर्न रहता है, सिंपल पैटर्न है, आसानी से आप इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हो। मोस्टली क्या है, इसमें जो कैटेगरीज होती हैं, काफ़ी सारे डाउट आते हैं जनरल कैटेगरी के लिए। इस बार ज़्यादा मिनिमम जो है ना सिक्सटी फाइव मार्क्स चाहिए रहेंगे, हर एक डिस्ट्रिक्ट के लिए रहता है ये। ओबीसी का मिनिमम सिक्सटी मार्क्स अगर आपको एग्ज़ाम क्रैक करना है, और फिर एससी का जो है ना मिनिमम फिफ्टी फाइव मार्क्स और एसटी का पचास मार्क्स, और इसके बाद हैंडीकैप्ड आते हैं और ईडब्ल्यूएस वाले भी आते हैं। ईडब्ल्यूएस अगर आप फोर्टी फाइव प्लस लेके आते हो तो आपका हो जाएगा। एंड हैंडीकैप्ड वाला, हैंडीकैप्ड के लिए अगर आपके थर्टी जो है ना फाइव प्लस मार्क्स आ जाते हैं तो आपके सिलेक्शंस के चांस बन जाते हैं। तो इस तरह का कुछ पैटर्न रहता है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम और भी डिस्कस करेंगे, तो आप ज़रूर जुड़े रहें excellence by A P S YouTube channel से। एंड आप ऐप से भी जुड़ सकते हैं, दोनों माध्यम में आपको वीडियोस प्रोवाइड कराई जाएंगी। जय हिंद साथियों, जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं।